आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Wipro Stock के बारे में। और Wipro Stock में जो मेरे व्यूज़ हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं। और क्यों पॉजिटिव हैं? क्योंकि हमने कहा कि क्वार्टरली नंबर्स जो है विप्रो के आएंगे एटीन्थ अगस्त को, सॉरी एटीन्थ अक्टूबर को, ट्वेल्थ को आएंगे इन्फोसिस के और एलेवेंथ को आएंगे टीसीएस के। तो इस समय मुझे लगता है चूँकि पिछले दो साल से अंडर परफॉर्म है, रिजल्ट इस समय जो है IT stocks के सुधरते दिखेंगे। और इस समय एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। पिछले दो साल से ना केवल विप्रो, लगभग सभी स्टॉक ने अंडर परफॉर्म करा। विप्रो ऑल टाइम हाई से 23%, 11% टीसीएस और 20% लगभग इन्फोसिस डाउन दिख रहा है। आ, बहुत सारे लोग गाली दे रहे हैं कि दो साल से नहीं परफॉर्म करा। अगर हिस्टोरिकल डाटा देखें तो इस स्टॉक ने मोर देन 20 टाइम्स, लगभग 17 टाइम्स बोनस दिए हैं और सबसे ज़्यादा वेल्थ विप्रो ने ही लॉन्ग टर्म में क्रिएट करके दिखा दिया है। तो शॉर्ट टर्म के कंसोलिडेट को देख करके हम कभी मैनेजमेंट या स्टॉक को गाली नहीं देंगे। और किस प्रकार से टेन थाउजेंड करोड़ की इन्होंने रेवेन्यू जो है एफएमसीजी जैसे आ, अलग कंपनी बना करके कर लिया है, वो भी काफ़ी बेहतर रही है। उसके अलावे तो कुछ बहुत बड़ी न्यूज़ नहीं दिख रही है, जो रिजल्ट है उसके ही न्यूज़ आने हैं। जो डिलीवरी है वो बेटर दिख रही है, जो ट्रेंड है वो भी पॉजिटिव दिख रही है। और इस समय मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बेस्ट बाइंग जोन है 380 से लेकर के 405 के बीच में, जहां पहला टारगेट इजली 444, 570 और 700 प्लस लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडर मैक्सिमम 520 तक के लेवल्स को टारगेट लेकर के नेक्स्ट थ्री मंथ में बने रहेंगे।